जी अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम आर्क को ड्रा करना सीखेंगे। In AutoCAD we have various method to draw arc in AutoCAD as well. इससे पहले हमने लाइन कमांड को देखा था, सर्कल कमांड को देखा था। होपफुली आपने वो वीडियोस देखी होंगी और आपको चीज़ों की सही से समझ आई होगी। स्टेप बाय स्टेप चलना it is very important. अब हमने आर्क को ड्रा करना है इन AutoCAD, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करना है ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो AutoCAD को मैंने ओपन कर दिया यहाँ पे और आप देख सकते हैं under home tab in draw panel we have next option as arc. अगर आपने आर्क ड्रा करनी है in AutoCAD so we have different options over here in order to draw the arc. सबसे पहले हमारे पास थ्री पॉइंट ऑप्शन, जिसमें हमने तीन पॉइंट स्पेसिफाई करने होते हैं आर्क के in order to draw the arc over here. देखें आप यहाँ से भी इसको एक्सेस कर सकते हैं या फिर आपने अगर शॉर्टकट का यूज़ करना है तो आपने ए इंटर प्रेस करना है तो आर्क यहाँ से जो है वो प्रॉम्प्ट करेगी। यहाँ पे देखें arc specify start point of the arc, ठीक है। तो बेहतर ये है कि आप यहाँ से इसको एक्सेस करें जहाँ हमें डिफरेंट मेथड्स जो हैं यहाँ से मिल जानी है। पहला जो ऑप्शन है वो है थ्री पॉइंट का ऑप्शन है, तो मैं इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके थ्री पॉइंट को एक्टिवेट करूँगा यहाँ से, सही है। और इसमें मैंने पहला पॉइंट स्पेसिफाई करना है और फिर दूसरा पॉइंट स्पेसिफाई करना है और तीसरा पॉइंट स्पेसिफाई करना है in order to draw the arc. तो सिंपली तीन पॉइंट्स यहाँ पे एडअप करने आर्क को ड्रा करने के लिए। डिलीट करता हूँ मैं इसको। इवन कि अगर आप यहाँ पे ड्रा करें तो पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट और तीसरा पॉइंट, सही हो गया। चलें डिलीट करते हैं इसको। Click on this drop down और जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है स्टार्ट, सेंटर एंड एंड, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या करना है, हॉरिजॉन्टल लाइन पे हमने स्टार्ट पॉइंट को एडअप करना है, सेंटर पॉइंट को एडअप करना है और एंड पॉइंट को एडअप करना है in order to draw the arc. तो let's suppose यहाँ पे मैं इस आर्क को ड्रा करना चाह रहा हूँ, तो मैंने स्टार्ट पॉइंट दिया हॉरिजॉन्टल लाइन पे, सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट, ठीक है। तो ये इस डायरेक्शन में आर्क एडअप हुई है। Let's suppose आप इस डायरेक्शन में आर्क को एडअप करना चाहें तो आपने डायरेक्शन को चेंज कर देना है, सही है। यहाँ से आप आए, एक्टिवेट किया और आप देखेंगे यहाँ पे तो ये है start, centre and end option. Next है स्टार्ट, सेंटर एंड एंगल। यहाँ पे हम आर्क का एंगल भी स्पेसिफाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं आया स्टार्ट पॉइंट, सेंटर पॉइंट और अब मैंने इसका एंगल देना है कि कितने एंगल में मुझे ये आर्क रिक्वायर्ड है, सही है। Let's take in है कि मुझे 45 डिग्री की आर्क यहाँ पे रिक्वायर्ड है, हिट इंटर कर दिया तो ये यहाँ पे एडअप हो गई है आर्क फॉर 45 डिग्री। अगर आपने इसको वेरीफाई करना है तो आपने एनोटेशन पैनल में चले जाना है यहाँ पे, और आप अगर इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करें तो एंगुलर की डायमेंशन यहाँ पे आएगी। इन तमाम चीज़ों को हमने बड़ी डिटेल में देखना है, डायमेंशन, एनोटेशंस, ठीक है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो फॉर इंस्टेंस मैं इसका एंगल चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये देखेंगे आप 45 डिग्री की ये आर्क है, सही है। तो मैं इसको करता हूँ यहाँ से डिलीट, इसके बाद हम नेक्स्ट ऑप्शन पे जाएंगे, that is start, centre and length. यहाँ पे हमने क्या क्या चीज़ें स्पेसिफाई करनी है, स्टार्ट पॉइंट, सेंटर पॉइंट और हमने आर्क की लेंथ यहाँ पे ऐड अप करनी है, सही है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, start point, centre and then we need to provide the length over here, सही है ना। तो लेंथ कोई भी हो सकती है, यहाँ पे आप डायरेक्ट जो डिस्टेंस है वो ऐड अप कर सकते हैं। जिस तरह मुझे ये जो आर्क रिक्वायर्ड है ये 150 mm की रिक्वायर्ड है, हिट इंटर करें तो ये यहाँ पे ऐड अप हो चुकी है। तो ये है बेसिकली हमारे पास ऑप्शन जो है वो स्टार्ट, सेंटर एंड लेंथ। अब स्टार्ट एंड एंड एंगल, अब आपने क्या करना है, स्टार्ट पॉइंट देना है, एंड पॉइंट देना है और फिर आर्क का एंगल यहाँ पे ऐड अप करना है। क्लिक किया यहाँ पे, let's suppose this is start point, this is end point. अब हमने एंगल यहाँ पे देना है, सही है ना। तो angle could be any angle, मतलब यहाँ पे मैं एंगल यहाँ पे ऐड अप करने जा रहा हूँ जिस तरह 90 डिग्री का एंगल, तो आप देखेंगे यहाँ पे ऐड अप होगी आर्क, सही है, विद अ 90 डिग्री एंगल। आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं यहाँ से जाके ना, एंगुलर में जाके कि ये कितने डिग्री की है। अच्छा, इसके बाद मैं इसको करता हूँ delete. Again I'll go here in the arc और we will explore the next method that is start end and direction. अब हम यहाँ पे स्टार्ट पॉइंट दे सकते हैं, एंड पॉइंट दे सकते हैं और आर्क की डायरेक्शन को स्पेसिफाई कर सकते हैं, सही है ना। जिस तरह स्टार्ट पॉइंट दिया, एंड पॉइंट दिया और अब डायरेक्शन मुझे अगर इस डायरेक्शन में चाहिए या इस डायरेक्शन में चाहिए, कोई भी स्पेसिफाई मैं यहाँ से कर सकता हूँ। तो जैसे मुझे इस डायरेक्शन में आर्क चाहिए तो मैं इधर ला के इसको क्लिक करूँगा in order to draw this arc, सही है। डिलीट कर दें इसको भी। Click on this drop down, we have start and end radius. हम यहाँ पे आर्क का जो रेडियस है उसको भी स्पेसिफाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट। अब मैंने आर्क के रेडियस को यहाँ पे एडअप करना है। तो रेडियस अगर आप सही से एडअप करेंगे तभी आर्क जो है वो ड्रा होगी। लेट्स सपोज 700 में रेडियस यहाँ पे एडअप करता हूँ तो आर्क ड्रा हो गई है, सही है, फॉर 700 रेडियस। चलें जी डिलीट करते हैं इसको यहाँ से। फिर हम नेक्स्ट जो ऑप्शन है उसको एक्सप्लोर कर लेते हैं, that is what start, sorry centre, start and end. अब क्या करना है, हमने पहले सेंटर पॉइंट देना है, फिर स्टार्ट पॉइंट देना है, फिर एंड पॉइंट देना है। Centre point, start point could be any point, और फिर हमने देना है end point in order to draw the arc, सही है ना। लेट्स सपोज मैं अगेन इसको एक्टिवेट करता हूँ, सेंटर पॉइंट, स्टार्ट पॉइंट ये देता हूँ और एंड पॉइंट ये दूंगा तो डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, सही है। चलें इसको करते हैं delete. Again I will activate the arc over here, और फिर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है सेंटर, स्टार्ट, और अब हमने एंगल को स्पेसिफाई करना है, सेंटर पॉइंट, स्टार्ट पॉइंट और एंगल, सेंटर, स्टार्ट, और अब हमने एंगल यहाँ पे एडअप करना है। Let's suppose it is 270 as angle, तो आप देखेंगे यहाँ पे ये एडअप हो गई है विद स्पेसिफिक एंगल। डिलीट करें यहाँ से, again I will click on this drop down, और जो नेक्स्ट मेथड है वो है बेसिकली सेंटर, स्टार्ट और लेंथ। यहाँ पे हम सेंटर पॉइंट, स्टार्ट पॉइंट और लेंथ भी यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हैं।
Center point, start point could be any point, ये या ये हो सकता है डायरेक्शन के लिए, and then we need to specify the length over here. So length आप कोई भी दे सकते हैं, जिस तरह मुझे यहाँ पे जो लेंथ रिक्वायर्ड है आर्क की वो टोटल 100 mm रिक्वायर्ड है। हिट इंटर करें तो ये देखिए यहाँ पे ये आर्क यहाँ पे एडअप हो चुकी है। अब next and the last method जो है वो कंटिन्यू का ऑप्शन है। अब कंटिन्यू का ऑप्शन क्या है, अगर आपने पहले से यहाँ पे कोई आर्क एडअप की है उसको आप कंटिन्यू करना चाहें तो आप इस ऑप्शन पे जा सकते हैं। फॉर इंस्टेंस मैं यहाँ पे एक आर्क को ड्रा करने जा रहा हूँ, ठीक है, जिस तरह ये हो गया और यहाँ पे मैंने इसको एंड कर दिया, सही है ना। अब कंटिन्यू का मतलब ये है कि मैं इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करूँगा, मैं कंटिन्यू पे जाऊँगा तो ये यहाँ से ये कंटिन्यू होगी, सही है, देखा आपने। फिर अगेन मैं इस ड्रॉप डाउन पे जाऊँगा तो ये यहाँ से कंटिन्यू हो जाएगी, सही है, ये देखिए। तो ये है बेसिकली कंटिन्यू का ऑप्शन। तो ये वेरियस मेथड्स थे in AutoCAD in order to draw the arc in AutoCAD, सही है। आप हमने वन बाई वन तमाम मेथड्स को एक्सप्लोर किया यहाँ पे। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, डोंट वरी। अब नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हमने करना कुछ यूँ है कि हमने इलिप्स को भी यहाँ पे ड्रा करना सीखना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, टिल then अल्लाह हाफिज़।